नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK revolution में। हमारी जो सीरीज़ चल रही थी कंप्लीट बायोलॉजी की, उसके हम भाग चार में पहुंच चुके हैं। अभी तक हम 120 क्वेश्चंस को देख चुके थे तीन भागों में। यहाँ पर हम 30 इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस देखेंगे और अपनी सीरीज़ को पहुँचा देंगे डेढ़ सौ बायोलॉजी के क्वेश्चन तक। चलिए फ्रेंड, इसको शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व को में कोबाल्ट पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। अगला है, दूध में किसकी कमी के कारण अब इसे असंतुलित आहार माना जाता है? तो दूध में विटामिन सी और आयरन की कमी होती है, जिसके कारण अब दूध को पूर्ण आहार नहीं माना जाता, संतुलित आहार नहीं माना जाता है। ठीक है, कई बार ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि दूध में किसकी कमी होती है जिसके कारण उसे अब संतुलित आहार नहीं माना जाता, तो विटामिन सी और आयरन की कमी होती है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पोषण एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह स्थित है हैदराबाद में। हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है, जबकि आंध्र की राजधानी है अमरावती। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है, मलेरिया शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो मलेरिया शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था मैक्युलाच ने 1827 में। ठीक है फ्रेंड्स, और मलेरिया के जो परजीवी की खोज की थी वो किसने की थी? वो लेवरन ने की थी। ठीक है फ्रेंड्स, वो किसने की थी? लेवरन ने की थी 1880 में। ठीक है, और मलेरिया शब्द सर्वप्रथम यूज़ किसने किया था? देखिए बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मलेरिया से कंफ्यूजन नहीं होना है। मलेरिया से पूछा जाता है मलेरिया की खोज, शब्द की खोज मैक्युलाच ने, मलेरिया के परजीवी की लेवरन ने। ठीक है, और परजीवी से मलेरिया होता है इसकी खोज किसने की थी? रोनाल्ड रॉस ने। ठीक है, अगला है, डिप्थीरिया रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो डिप्थीरिया रोग से ये हमारा गला, श्वास नली जो होती है वो प्रभावित होता है। ठीक है, किस रोग को हाथी पांव भी कहते हैं? तो हाथी पांव कहते हैं फाइलेरिया। जो फाइलेरिया रोग है इसे हाथी पांव भी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, वर्णांधता कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित मनुष्य में कौन से रंगों को पहचानने की क्षमता नहीं होती है? तो देखिए जिस व्यक्ति को कलर ब्लाइंडनेस होगा वह लाल और हरे रंग में विभेद नहीं कर सकता है। ठीक है, विटामिन डी की खोज किसने की थी? तो विटामिन डी की खोज की थी हॉपकिंस ने। ठीक है, और विटामिन बी की बात करूं, विटामिन बी की खोज की थी मैक्यूलन ने। ठीक है, और अगर टोटल विटामिन की बात करें तो कैसिमर फंक ने इनकी खोज की थी। वह विज्ञान जिसमें खगोलीय पिंडों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो वह विज्ञान कहलाता है एस्ट्रोनॉमी। ठीक है फ्रेंड, एस्ट्रोनॉमी। विषयों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो विषयों के अध्ययन को टॉक्सिकोलॉजी कहा जाता है। कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंटोमोलॉजी को कीटों का अध्ययन कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जीव द्रव्य में अकार्बनिक व कार्बनिक यौगिकों का अनुपात क्या होता है? तो जो जीव द्रव्य होता है, प्रोटोप्लाज्म होता है हमारा, उसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, ठीक है, यहाँ पर इनऑर्गेनिक है, यहाँ पर ऑर्गेनिक है, इनका अनुपात पूछ रहा है तो कितना होता है? इक्यासी रेशो उन्नीस। ठीक है, यानी कि इक्यासी होता है इनऑर्गेनिक, उन्नीस होता है ऑर्गेनिक। प्रोटोप्लाज्म की खोज किसने की थी? पुरकिंजे ने।
अगला क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में किस प्रकार की कोशिका विभाजन होता है? तो प्रोकैरियोटिक में अर्धसूत्री टाइप का विभाजन होता है, जबकि जो यूकैरियोटिक होती है उसमें अर्धसूत्री के साथ साथ समसूत्री विभाजन भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिका में कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो कोशिका भित्ति जो बनी होती है वह सेल्यूलोज की बनी होती है, ठीक है, और ये केवल पादप कोशिका में पाई जाती है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती है, ठीक है। और इसका काम क्या होता है कि कोशिका को एक निश्चित आकार बनाए रखने में मदद करता है, ठीक है। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? तो कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है फ्रेंड्स, जिसकी खोज एल्टमैन ने की थी 1886 में, और इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया किसने दिया था ये कई बार पूछ लेता है, बेंडा ने। किसकी उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग पीला हो जाता है? तो पीला होता है कैरोटीन की उपस्थिति के कारण। अगला क्वेश्चन है हमारा, पादप कोशिका का आकार कैसा होता है? तो पादप कोशिकाएं जो होती हैं हमारी, उनका आकार लगभग आयताकार होता है, जबकि जो हमारी जंतु कोशिका होती है उनका आकार लगभग एक गोलाकार जैसा होता है। चार्ल्स डार्विन ने जिस जहाज से पूरे विश्व का भ्रमण किया था उसका नाम क्या था? तो उस जहाज का नाम था बीगल। 1831 में विश्व सर्वेक्षण जहाज का था, वो एक जहाज था, विश्व सर्वेक्षण जहाज का वो एक जहाज था बीगल, जिसकी इन्होंने, जिससे इन्होंने पूरे विश्व का भ्रमण किया था। अनुवांशिकी संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चयन किया था? मटर का, मटर के पौधे पर। गुणसूत्रों का नामकरण किसने किया था? डब्ल्यू वाल्टियर ने गुणसूत्रों का नाम क्रोमोसोम का नाम क्रोमोसोम दिया था 1888 में। अगला है, वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह कौन सा है? तो वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह है थैलोफाइटा, ठीक है फ्रेंड्स। थैलोफाइटा में क्या होता है, इनका आकार एक तो पहले थैले जैसे होता है, ठीक है फ्रेंड्स, थैले जैसे होता है, और इनका जो शरीर होता है वो विभक्त नहीं होता है, जैसे पत्तियों में, जड़ों में, तनों में इनका शरीर विभक्त नहीं होता है। अगला है, चमड़े से बाल व वसा हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो क्या प्रयोग किया जाता है? जीवाणुओं का, ठीक है, बैक्टीरिया के द्वारा हम चमड़े से बाल और वसा को हटाते हैं, वसा यानी कि फैट, और इस प्रोसेस को कहा जाता है टैनिंग, ठीक है फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को टैनिंग कहते हैं। अगला है, लहसुन और प्याज का संबंध किस कुल से है? तो लहसुन और प्याज का संबंध जो है वो लिलिएसी कुल जो है उसके साथ इनका संबंध है। पौधे, पौधों की आयु की निर्धारण विधि क्या कहलाती है? तो पौधों की आयु निर्धारण की विधि डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहलाती है, ठीक है। जिसमें क्या होता है कि जब पेड़ों के अंदर से रिंग निकलते हैं, जब पेड़ को काटा जाता है तो उसमें जितने रिंग होते हैं आप उसको 10 से मल्टीप्लाई करो, अगर 5 रिंग है तो 50 साल, ठीक है। पादप हार्मोन साइटोकाइनाइन की खोज किसने की थी? तो पादप हार्मोन जो था ये साइटोकाइनाइन, इसकी खोज की थी मिलर ने 1955 में, ठीक है। जबकि इसका नामकरण किसने किया था? लिथम ने, ठीक है फ्रेंड्स, इसका नामकरण लिथम ने किया था। और साइटोकाइनाइन का जो यूज़ होता है, पादप हार्मोन जो ये करता है, यह कोशिका विभाजन में सहायक होता है, ठीक है, और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम ये करता है, ठीक है। ऑक्सीजन भी एक पादप हार्मोन है जो कि पौधे की ग्रोथ को कंट्रोल करता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, धान में खैरा रोग किसकी कमी से होता है? तो धान में जो खैरा रोग होता है यह जस्ता की कमी से होता है। अगला है, पारिस्थितिक तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? इकोसिस्टम का प्रयोग पूछ रहा है, तो इकोसिस्टम और इकोलॉजी में कंफ्यूज नहीं होना है। इकोसिस्टम का यूज सबसे पहले किया था टैंसले ने और इकोलॉजी का यूज किया था अर्नेस्ट हैकल ने। किस संघ के जंतुओं का शरीर चपटा होता है? तो शरीर चपटा होता है प्लेटेहेलमिन्थीस शरीर के ओ संघ के जंतुओं का। किस संघ के जंतुओं में कवच सदैव उपस्थित रहता है? मोलस्का में, ठीक है ना। जो मोलस्का संघ होता है उसके जंतु जितने भी होते हैं उनमें सब में कवच होता है। अंतिम प्रश्न है आज का, मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी है ग्लूटस मैक्सिमस, ठीक है, ये कूल्हे की मांसपेशी है हमारे। और सबसे छोटी की बात करें तो स्टेपिडियस जो मांसपेशी है वो सबसे छोटी मांसपेशी है। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन। Biology की हमारी कंप्लीट सीरीज चल रही थी, डेढ़ सौ क्वेश्चंस को हम इसमें देख चुके हैं केवल चार पार्ट्स में, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि आप, आप देखें तो दस दस मिनट से भी कम के पार्ट होंगे तो आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इस सीरीज़ को जाके देख सकते हैं। हमारी और हिस्ट्री की सीरीज़ चल रही है, टॉप प्रीवियस ईयर जीके की सीरीज़ चल रही है, आप इनको जाके देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you friends.